दोस्तों, आप सभी bihar police भर्ती परीक्षा 2023 admit card की बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। आखिर एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे होगा? अभी देखिएगा दोस्तों, परीक्षा में अब कुछ ही दिन बचा हुआ है। इसके अलावा भी आप बहुत सारे चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं, किसका एग्ज़ाम पहले होगा। अगर आपका एग्ज़ाम दोस्तों पहले चरण में होता है तो आपके पास अभी मात्र इक्कीस दिन बाईस दिन का समय है। अगर यही आपका लास्ट चरण में जाता है तो लगभग आपके पास 45 दिन का समय है। तो किसका एग्ज़ाम पहले होगा? इसके अलावा आप एग्ज़ाम सेंटर के बारे में भी जानना चाहते हैं, गर्ल्स का सेंटर और बॉयज़ का सेंटर कहाँ कैसे होम डिस्ट्रिक्ट होगा या नहीं, तो सभी चीज़ों के बारे में आपको बताने वाले हैं। और सबसे मेन है दोस्तों कि रिजल्ट के लिए आपका कितना मार्क्स आना चाहिए, यानी सेफ स्कोर कितना। और अभी देखिएगा दोस्तों, तो परीक्षा में अब कुछ ही दिन का समय बचा हुआ है, तो अभी आपको लग रहा होगा कि अभी कुछ भी तैयारी नहीं है, कोई भी टॉपिक कंप्लीट ही नहीं है, तो इसको कैसे क्या किया जाए, सभी चीज़ों को लेकर आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एडमिट कार्ड के बारे में, और आप भी इसी के बारे में जानना चाहते हैं क्योंकि अब कुछ ही दिन समय है। और आप देखिएगा दोस्तों, तो पहला जो चरण है 24 सितंबर 2023 को है, फिर इसके बाद देखिएगा एक तारीख को हो गया, फिर सात तारीख और फिर इसके बाद 15 अक्टूबर। तो इस तरह से परीक्षा आपका सितंबर अक्टूबर में कंप्लीट होने जा रहा है। और आप देखिएगा तो csbc में ऐसा पहली बार हो रहा है कि इतना कम समय और अभी तक कोई भी नोटिस, एडमिट कार्ड, किसी भी चीज़ के बारे में कुछ क्लियर यहाँ पर नहीं है। आप में से दोस्तों कौन-कौन चाहते हैं कि csbc को जल्द से जल्द नोटिस जारी करना चाहिए, फटाफट कमेंट करके बताइए। इस पर आप लोगों की क्या राय है। csbc का देखिएगा दोस्तों, तो अभी तक कोई भी नोटिस एडमिट कार्ड से संबंधित कुछ चीज़ें नहीं जारी किया गया है, तो इस पर आप लोगों की क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट करके बताइए। देखिए दोस्तों, एडमिट कार्ड के लिए आपको अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, परीक्षा में कुछ ही दिन बचा हुआ है तो कुछ ही दिन में एडमिट कार्ड भी यहाँ पर आ जाएगा। अभी सबसे मेन है कि आपको रिजल्ट को लेकर फोकस करना है कि तैयारी को कैसे क्या बेहतरीन किया जाए जिससे हम कट ऑफ सीमा को आसानी से पार कर जाए और रिजल्ट को लेकर हमको सोचने की ज़रूरत ना पड़े। तो अभी देखिएगा दोस्तों, तो csbc की ओर से सबसे लेटेस्ट एक सितंबर वाला नोटिस है, इसको आपको बताई है तो रिजेक्ट लिस्ट में देख लीजिएगा। वैसे अगर आप फॉर्म भरे हैं, पेमेंट किए हैं, सबमिट किए हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं हुआ होगा। और अगर आप जेंडर और फोटो सिग्नेचर का कुछ इशू होगा तो csbc की ओर से देखिएगा तो अगस्त महीने में यहाँ पर तीन अगस्त एक अगस्त को मौका दिया गया था, तो इसके बारे में आपको बताए ही थे। तो आप में से किसी का अगर रिजेक्ट हुआ है तो कमेंट करके बताइए। आप ये भी जानना चाहते हैं दोस्तों कि csbc के वेबसाइट पर कब तक नोटिस आ जाएगा, यानी एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, तो सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं, तो आप इन सभी चीज़ों को लेकर निश्चिंत रहिए। अभी देखिएगा दोस्तों, सेफ स्कोर की जहां तक बात करें दोस्तों, तो देखिए इस एग्ज़ाम में बहुत कहिएगा कि हाई कट ऑफ जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि सीट अच्छा खासा है।
इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीट है तो एक लाख पाँच हज़ार का रिजल्ट आएगा। और आप में से जितने भी पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं जो रेगुलर रूप से तैयारी कर रहे हैं, सभी का रिजल्ट आने वाला है। आप रिजल्ट को लेकर निश्चिंत रहिए। और यहाँ पर देखिएगा तो ये पिछली बार का कटअप है, इसके बारे में भी आप सभी को सभी चीज़ों को लेकर एक एक करके बताने वाले हैं। तो अभी देखिएगा दोस्तों, तो इस एग्जाम में टोटल आपसे सौ क्वेश्चन मिक्स करके पूछा जाएगा। और आप लोग ये बताइए दोस्तों कि आपका प्रैक्टिस सेट में एक सौ में से कितना स्कोर आ रहा है, यानी कितना क्वेश्चन आपका सही हो रहा है। और दूसरी बात यहाँ पर देखिएगा तो समय इसमें आपको अच्छा खासा मिल रहा है। टोटल सौ क्वेश्चन, टाइम आपको दो घंटा का दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग परीक्षा में नहीं है, इस चीज़ को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसलिए आपको सभी सौ क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, एक भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ना है। और हम आप लोगों को ये भी बताने वाले हैं कि अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर ना पता हो तो उस कंडीशन में आपको कौन सा option A B C D में से रंगना है, तो ये भी आप लोगों को सभी चीज़ों को लेकर इस वीडियो पर चैनल आप लोग इस चैनल पर आपको वीडियो मिलने वाला है। तो अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों सिलेबस में तो देखिए हिंदी है, हिंदी से दोस्तों आठ क्वेश्चन, इंग्लिश से आठ क्वेश्चन, यानी यहाँ से दोस्तों सोलह से अठारह क्वेश्चन आएगा। और बहुत अच्छा स्कोरिंग वाला सब्जेक्ट है। अगर आप हिंदी को इग्नोर कीजिएगा तो हिंदी देखिए दोस्तों वैसे भी बोलचाल की भाषा है, तो इसको अगर आप थोड़ा बहुत तैयारी करके जाइएगा, रिवीजन करके जाइएगा, जैसे तत्सम तद्भव हो गया, इन सबसे हार्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, मुहावरा, लोकोक्ति, समास, इन सभी टॉपिक को आपको अच्छे से देख करके जाना। और वैसे हिंदी से संबंधित सारा वीडियो आप लोगों को पहले ही मिल ही चुका है। अगर आप इंग्लिश मीडियम से है तो इंग्लिश को पढ़िए, अगर आप हिंदी मीडियम से है तो बहुत ज़्यादा इंग्लिश पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। इसमें दो तीन ट्रांसलेशन भी पूछा जाएगा और आप आसानी से बना लीजिएगा। ये है दोस्तों कि आपको यहाँ पर यह है कि सत्तर प्लस स्कोर करना है, ये नहीं कि अस्सी पचासी लाना है। यहाँ पर आपको कटअप से ही तो अधिक मार्क्स लाना है। अगर आप अस्सी भी लाइएगा तो भी आपको वही पोस्ट मिलेगा, क्योंकि मेरिट तो इस पर बनना ही नहीं है। बस आपको पास पर ध्यान देना। अगर आप इंग्लिश की बेहतरीन तैयारी नहीं और इंग्लिश के चक्कर में पढ़िएगा तो बाकी जो सब्जेक्ट है इसको आप नहीं पढ़ पाइएगा। गणित है तो गणित को आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। इससे दोस्तों दस क्वेश्चन आएगा और लगभग सात क्वेश्चन इस बार पाँच से लेकर के सात क्वेश्चन रीजनिंग से आएगा। तो रीजनिंग का भी सारा कुछ आप लोगों को एप्लीकेशन पर मिलने वाला है और यूट्यूब पर भी प्रोवाइड करवाएंगे। सोशल साइंस, तो सामाजिक विज्ञान में दोस्तों चार सब्जेक्ट हो गया, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स। तो इससे दोस्तों लगभग यहाँ पर अब क्या है कि रीजनिंग आने लगा है, तो सोशल साइंस का थोड़ा वेटेज कम होगा। तो वेटेज में दोस्तों बत्तीस से लेकर के पैंतीस क्वेश्चन यहाँ पर आठ से दस करके पूछा जाएगा। और इसमें आपको इतिहास में विश्व इतिहास जरूर देख करके जाना है, चार से पाँच क्वेश्चन पूछा जाता है। और विश्व इतिहास का देखिएगा दोस्तों तो आप लोगों को जो टॉप पंद्रह सौ पी डी एफ मिला है तो इसमें हम आप लोगों को सभी चीज़ें यहाँ पर क्लियर करवाए हैं। तो अगर आप पहली बार यहाँ देख रहे हैं यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों सभी विषय का यहाँ पर टॉप 1500 पीडीएफ में है और एक दो आपको और मिलने वाला है। विश्व इतिहास, प्राचीन भारत, आधुनिक विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, जो भी bihar police के लिए भी है ये मिला हुआ है। साथ ही यहाँ पर देखिएगा तो वीवीआई टॉपिक, अभी आपको बहुत चीज़ें पढ़ने से बचना है, वही वही फिक्स चीज़ें पढ़ के जाना है जो एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो सोशल साइंस में आपको चार से पाँच क्वेश्चन दोस्तों विश्व इतिहास से ही देखने को मिलेगा। विश्व इतिहास में क्या कुछ, तो चीनी क्रांति, रूसी क्रांति, हिटलर का नाम आप सभी सुने ही होंगे, तो ये सब पूछा जाता है। हिटलर के पार्टी का नाम, द्वितीय विश्व युद्ध का कारण कब हुआ था, मित्र राष्ट्र धुरी राष्ट्र में कौन कौन से देश शामिल थे, तो ये सब चीज़ें अभी जो बताएं बस यही सब देख करके जाइए, आपका चार पांच क्वेश्चन जो भी विश्व इतिहास से पूछा जाएगा ये बन जाएगा। अब साइंस की बात करें दोस्तों तो साइंस में क्या होता है कि फिजिक्स में अगर 10 क्वेश्चन है तो इसमें लगभग चार क्वेश्चन न्यूमेरिकल फार्मूला बेस्ड ही पूछा जाता है। ये भी वीडियो हम आप लोगों को सारा कुछ देने वाले हैं। और जीके करेंट अफेयर्स, तो करेंट अफेयर्स का दोस्तों दो तीन का वेटेज नहीं रहा, अब छः से सात क्वेश्चन करेंट अफेयर्स से पूछा जाता है। इसको लेकर आपको टॉप 200 वीडियो, टॉप 200 क्वेश्चन का वीडियो यूट्यूब पर देने वाले हैं। और साथ ही आप देखिएगा तो एप्लीकेशन पर आप लोग करेंट अफेयर्स का टॉपिक सारा कुछ मिल चुका है, तो जो भी चीज़ें मिला अच्छे से देख करके जाने। इसमें आप राज्यपाल का नाम जरूर देख करके जाइएगा, मुख्यमंत्री का नाम एक हो गया, इसके अलावा पुरस्कार, सम्मान, खेलकूद, यही सब चीज़ें आपसे करेंट अफेयर सब कुछ मिक्स करके टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस 100 क्वेश्चन में दोस्तों सेफ स्कोर की बात करें तो पिछली बार देखिए आप सभी को पता ही है सारा कुछ, तो पिछली बार क्या हुआ था दोस्तों, bihar police में हार्ड क्वेश्चन आया था तो लगभग पैंसठ क्वेश्चन बनाने पर जनरल कैटेगरी का रिजल्ट हुआ था। तो इस बार कितना पर होगा, तो इस बार भी दोस्तों अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा। हार्ड से मतलब यह है कि आउट ऑफ सिलेबस बारहवीं लेवल वाला नहीं पूछा जाएगा, टेंथ लेवल का ही पूछा जाएगा, लेकिन लेवल अच्छा रखा जाएगा। तो लगभग आप सत्तर प्लस क्वेश्चन स्कोर कर लीजिएगा तो आसानी से रिजल्ट हो जाएगा। और अगर आप दोस्तों चाहते हैं कि आपकी तैयारी में और चार चांद लग जाए तो एप्लीकेशन पर आप लोगों की रिक्वेस्ट पर कोर्स का प्राइस बहुत कम कर दिया और अगले बीस दिन आपके पास समय है, तो वही सब चीज़ें का वीडियो आप लोगों को मिलने वाला है जो एग्जाम में फिक्स फिक्स चीज़ें हैं, हर हाल में पूछा ही जाएगा। इसमें देखिएगा तो बिहार के सभी एग्जाम का क्वेश्चन बैंक आप लोगों को वन लाइनर के फॉर्मेट में दे दिया, जिससे आप सभी अच्छे से याद कर पाए। अगर आप चार पांच बार देख भी कम से कम जाते हैं तो एग्जाम में ऑप्शन रहेगा तो आप बना लीजिएगा। प्रीवियस ईयर से लगभग दोस्तों तीस से पैंतीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। वीवीआई टॉपिक टॉप पंद्रह सौ सारा कुछ आप लोगों को मिला हुआ है। तो इस बार दोस्तों आपको किसी भी सूरत में चूकना नहीं, अगर आप इस बार चूक जाते हैं तो फिर सिलेक्शन लेना बहुत मुश्किल रहने वाला है। अब बात करते हैं दोस्तों कि एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा। तो देखिए आज क्या है, शनिवार है, तो कल क्या है, रविवार है, और रविवार को ऑफिस बंद रहता है। तो फिर अगले दिन सोमवार को जैसे ही ऑफिस दोस्तों केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती का ऑफिस ओपन होगा तो उस दिन सारा कुछ यहाँ पर क्लियर करने के बाद आपको csbc के वेबसाइट पर पूरी संभावना है कि एग्जाम डेट से संबंधित नोटिस आ जाएगा। वैसे अब ज़्यादा देरी नहीं किया जाएगा क्योंकि अब परीक्षा में बीस ही दिन का समय है, तो एडमिट कार्ड भी समय से देना है, नोटिस भी कम से कम एक महीने पहले तो अभ्यर्थी को पता चलना चाहिए था। चलिए खैर नहीं दिया गया, कोई बात नहीं।
वैसे आपको डेट के बारे में तो पता ही है, जो सीरियस स्टूडेंट है वो तैयारी कर रही है, इसमें नहीं है कि एग्जाम का डेट बढ़ेगा, ये होगा ये होगा। आप देखिएगा तो सचिवालय सहायक जो एग्जाम है दिसंबर वाला 2022 वाला, तो उसमें भी यही हुआ था कि एग्जाम का डेट बढ़ेगा बढ़ेगा करके देखिएगा तो एग्जाम हो गया। फिर जो अभ्यर्थी नहीं तैयारी कर रहे थे उसका एग्जाम खराब चला गया। तो आपके लिए भी दोस्तों बेहतर यही होगा कि आप सभी सीरियस होकर तैयारी कीजिए। 20 दिन का समय बचा हुआ है, जम के तैयारी कीजिए। समय कम है तो सबके लिए कम है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में समय कम से कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि ये सभी के लिए है, कट ऑफ भी उसी अनुसार जाएगा। अगर समय आपको छः महीने तैयारी के लिए दिया जाएगा तो कट ऑफ बहुत है देखने को मिलेगा। अगर कम समय मिला हुआ है तो सबके लिए कम समय है, अच्छे से आप तैयारी कीजिएगा। बस देखिए शुरू में जो भी तैयारी किया उससे खास इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। अगर आप अभी 20 दिन अच्छे से रिवीजन करके सब कुछ पढ़ के जाते हैं, जो जो फिक्स टॉपिक है सही दिशा में अगर आप तैयारी करके जाते हैं तो कट ऑफ सीमा को आप आसानी से पार कर लीजिएगा। ये देखिएगा दोस्तों चौरासी सौ पंद्रह का है और यहाँ पर छिहत्तर देखिएगा तो ये क्या है कि फिजिकल वाला यानी मेरिट वाला कट ऑफ है। तो उसमें भी दौड़ में भी क्या होता है कि 100 मार्क्स का 50 मार्क्स जिसमें दौड़ है, 25 गोला फेंक, 25 ऊंची कूद का है, तो इसमें छिहत्तर है। लिखित परीक्षा में पिछली बार पैंसठ कट ऑफ गया था, तो कट ऑफ को लेकर तो क्लियर हो गया, एडमिट कार्ड को लेकर क्लियर हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों किसका एग्जाम पहले होगा। सेफ स्कोर की बात करें दोस्तों तो अगर आप जनरल कैटेगरी से सत्तर प्लस ला लेते हैं, एक दो मार्क्स कम भी रहेगा तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन अभी आपके पास तैयारी के लिए समय है तो आपको कोशिश करना है कि हम अधिक से अधिक मार्क्स लाए। वही रिजर्व कैटेगरी की बात करें बीसी में तो जनरल से आपको तीन क्वेश्चन कम और ईबीसी में लगभग छः से सात क्वेश्चन कम देखने को मिलेगा। एससी में तो लगभग दस क्वेश्चन यानी साठ पर रिजल्ट होने वाला है। महिलाओं की बात करें तो अगर आप फीमेल है तो आपको लगभग साठ प्लस टारगेट रख करके तैयारी करना। अगर आप दो तीन मार्क्स कम भी लाते हैं, छप्पन संतावन भी लाते हैं तो भी आपका रिजल्ट होने का चांस है। लड़की में बहुत ज़्यादा आपको हाई कट ऑफ देखने को नहीं मिलेगा, लगभग चालीस हज़ार रिजल्ट दिया जाएगा। तो आप यही सोचिए, ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की रेगुलर रूप से तैयारी करते हैं स्टूडेंट, सीमित ही है जो सीरियस रूप से तैयारी करने वाले हैं तो आप सभी का रिजल्ट आ रहा है। बस आप बीस दिन अच्छे तरीके से तैयारी करके जाइए, एग्जाम दीजिए। और दूसरी बात दोस्तों, किसका एग्जाम पहले होगा, तो देखिए पहले वाला समय नहीं रहा है कि अल्फ़ाबेटिंग ए वाले का पहले फिर बी वालों का इस तरह से, या फिर डेट ऑफ बर्थ के अनुसार एग्जाम डेट ये सब चीज़ें दिया जाएगा। अभी के समय में क्या है दोस्तों, कंप्यूटराइज सारा कुछ हो गया तो सब कुछ यहाँ पर रैंडमली किया जाता है, ना तो डेट ऑफ बर्थ देखा जाता है ना नाम। अब पहले देखिएगा तो बहुत सारे क्या करते थे कि नाम डेट ऑफ बर्थ ये सेम करके फॉर्म फिलअप करते थे, एक जगह सीट हो जाता था, फिर आपस में बातचीत करके बनाते थे। तो अब इन सभी चीज़ों पर पूरी तरीके से रोक लग गया है। अब ऐसा दोस्तों कंप्यूटराइज हो गया है, सारा कुछ सिस्टम में फिक्स ही रहता है कि किसी का डेट ऑफ बर्थ समान वालों का सेंटर एक साथ ना होना चाहिए, नाम के आधार पर जिला वालों का अगर यहाँ पर एड्रेस एक अनुसार है तो फिर यहाँ पर सब कुछ रैंडम किया जाता है। तो आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर अल्फ़ाबेटिक आधार पर ऐसा कुछ होने वाला, तो ये सब कुछ नहीं होगा, सब कुछ यहाँ पर रेंडमली किया जाएगा। तो आपका हो सकता है कि शुरू में आ जाए या फिर लास्ट में आ जाए, ये पूरी तरीके से आपके लक बेस पर रहने वाला है। लेकिन यहाँ पर राहत वाली बात यह है दोस्तों कि अगर आपका शुरू में होता है तो क्वेश्चन का लेवल थोड़ा आपको आसान देखने को मिलेगा। यानी अगर आप सत्तर शुरू में बनाइएगा तो वही लास्ट वाले में आपका लगभग छियासठ सड़सठ क्वेश्चन बनेगा, तीन चार क्वेश्चन का गैप जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि जिसका बाद में एग्जाम हो रहा है तो उसको देखिएगा तो समय भी लगभग बीस पच्चीस दिन का अधिक मिल रहा है, इसलिए क्वेश्चन का लेवल भी उसी अनुसार रखा जाता है। वैसे इसमें एक से अधिक चरणों में परीक्षा होगी तो नॉर्मलाइजेशन ये सब चीज़ें नहीं किया जाता है। तो यहाँ से दोस्तों आपको ये चीज़ों के बारे में क्लियर हो गया। अभी दोस्तों आपके पास 21 दिन का समय बचा हुआ है, तो आपको इधर उधर की चीज़ों में नहीं पड़ना है, बस आप जम के तैयारी कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी में और चार चांद लग जाए, यानी आपकी इतनी बेहतरीन तैयारी हो जाए कि आपको कट ऑफ को लेकर सोचना ना पड़े, कट ऑफ से आपका पाँच से दस नंबर अधिक ही आए, जाइए फटाफट आप सभी success planet एप्लीकेशन से फटाफट स्पेशल कोर्स के साथ जुड़ जाइए। इसमें हम आप लोगों को दोस्तों देखिएगा तो अभी लगभग 500 कंटेंट आपको मिल चुका है, जिसमें पीडीएफ, वीडियो, टेस्ट सब कुछ शामिल है। और आपको अगले 20 दिन तक वही सब चीज़ें मिलने वाला है जो जो फिक्स टॉपिक है, वीवीआर टॉपिक है, जहाँ से फिक्स है कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो आप सभी जुड़ सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों सेंटर कहाँ होगा, तो बात करें फीमेल यानी महिलाओं अभ्यर्थी तो होम सेंटर आपका दिया जाएगा, यानी आप जिस जिला से उसी जिला में। बॉयज़ की बात करें दोस्तों तो आपकी भी पूरी संभावना है कि होम सेंटर ही दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर अगर दूसरे जिला में सेंटर दिया जाता बॉयज़ का तो थोड़ा और बेहतर रहता। आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट करके बताइए।